तो आज सुबह मैं पार्लिमंट किया और मैंने स्पीकर से कहा कि मैं पार्लिमंट में बोलना चाहता हूँ, अपनी बात रखना चाहता हूँ सरकार के शायद चार मंत्रियों ने, चार मंत्रियों ने मेरे उपर अरोप लगाया है, हाउस में अरोप लगाया है तो मेरा हक है कि मुझे पार्लमंट हाउस में अपनी बात रखनी देनी चाहいた अ Clarity था मगर मुझे नही लगता है कि मुझे बोलने देंगे मैं hopeful हूँ कि कल मुझे बोलने दे आज एक मिनट के अंदर मेरे आने के बाद एक मिनट के अंदर उन्होंने हाउस को जन कर दिया हुपफुल हूँ कि शायद कल मुझे बोलने दे क्योंकि मैं अपनी बात रखना चाहता हूँ मगर पक्का नहीं मालूँ आइडिया ये है कि जो मैंने भाषन कुछ दिन पहले पार्लिमंट हाउस में दिया अदानी जी के बारे में और जो नरेंद्र मोदी जी और अदानी जी का रिष्टा है उसके बारे में मैंने सवाल पूछे उस भाषन को पार्लिमंट हाउस में पूरा एक्सपंज कर दिया गया और उस भाषन में ऐसी कोई चीज नहीं थी जो पुब्लिक रेकोर्ड से मैंने नहीं निकाली अख़बारों से लोगों की स्टेटमेंट से मैंने पूरा भाषन डिवेलब किया था और उसको एक्सपंज करते आ गया एक्सपंज करते आ गया यह पूरा मामला डिस्ट्रैक करने का मामला है सरकार और प्रधान मंत्री जो अदानी जी का मुद्दा है उससे डरे हुए है और इसलिए उन्हें ने यह पूरा कमाशा प्रिपेर किया है और मुझे लगता है कि वो मुझे पारल्लमंट हाउस पे नहीं बोलने देंगे क्योंकि जो main सवाल है वो अभी भी table पे है अदानी जी और प्रधान मंत्री का रिष्टा क्या है जो defense contracts अदानी जी को दिये जा रहे है वो क्यों दिये जा रहे है जो स्री लंका में बांग्लादेश में बात हुई है वो क्यों हुई किसने की ऐस्ट्रेलिया में जो प्रधानमंत्री जी और स्टेट बैंक की चेर्मन और अदानी जी के साथ जो मीटिंग हुई वो क्यों हुई उसमें क्या डिसकास हुआ तो ये सब सवाल हैं जो प्रधान मंत्री जवाब जिसके जवाब नहीं दे पा रहे हैं और ये में बात है मैं MP हूँ तो मेरी पहली responsibility पार्लिमंट में जवाब देने की है और मैं चाहता हूँ कि पार्लिमंट में जवाब देने के बाद मैं आपके साथ detail में discussion करूँ मगर उससे पहले मैं detail में आपके साथ नहीं जाना चाहता हूँ क्योंकि वो as an MP वो हमारा platform है